Hello and welcome to Mint Talk India. हम पढ़ रहे थे हमारे NCERT class 5 mathematics का last chapter, chapter number 14, How Big How Heavy, और यह है Part 4 वीडियो। इसी चैप्टर के Part 1, Part 2 और Part 3 वीडियो में हमने इस चैप्टर के स्टार्टिंग के कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व किया है, जिसका लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इस वीडियो में हम ट्रैक टू गंगोत्री से आगे के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। आगे बढ़ने से पहले मेरे बारे में एक छोटा सा इंट्रोडक्शन, जिसे आप स्क्रीन पॉज करके भी देख सकते हैं। Whatever best I can teach, I teach free of cost here in this Mint Talk India channel. तो सबसे पहले गंगोत्री कौन सी जगह है? ऐसी जगह जहां से हमारे देश की सबसे बड़ी नदी गंगा का उद्गम होता है, जहां से गंगा रिवर स्टार्ट होती है। तो वहां पे कुछ बच्चे ट्रैकिंग के लिए जा रहे हैं, यानी कि माउंटेनियरिंग, पहाड़ों पे चढ़ने के लिए जा रहे हैं। The students of class 12th are going on a trek to Gangotri and they have to pack their bags for 6 days and keep them light. They also have to take things that do not take too much space. उन्हें अपने बैग में, बच्चों को अपने बैग में कुछ ऐसे सामान लेने हैं जो 6 दिनों तक इनके खाने पीने की रिक्वायरमेंट को पूरा करे और जो हल्का हो, क्योंकि ज़्यादा भारी होगा तो हम पहाड़ पे चढ़ना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो उन्हें अपने साथ कुछ ऐसे सामान लेने हैं जो ज़्यादा जगह नहीं घेरता है, जो हल्का होता है और जो 6 दिनों तक उनके लिए खाने पीने का रिक्वायरमेंट पूरा करता है। So they will look for things that have both less volume and less weight. तो ऐसे सामान जो लेस वॉल्यूम होंगे, मतलब कि जो कम जगह घेरेंगे बैग के अंदर, और जो हल्के होंगे, लेस वेट वाले होंगे, उनको ऐसी चीजें लेनी है। After all they will carry their own bags while climbing the mountains. They even dry the onions and tomatoes to make them light. और यहाँ तक कि वो प्याज और टमाटर को भी ड्राई करके फिर बैग में पैक करके लेके जाते हैं, क्योंकि जो ओनियन और टमाटर हम लोग हमारे घर में यूज़ करते हैं, क्योंकि उसमें पानी होता है, उसको कट करते टाइम आप देखते होंगे चॉपिंग बोर्ड, चाकू, ये सब गीले हो जाते हैं, मतलब उसमें पानी होता है। लेकिन उसी कटे हुए पीसेस को अगर हम धूप में रख देंगे कुछ दिनों के लिए, तो धूप की वजह से वो पानी इवेपोरेट हो जाएगा और हमारा ओनियन एंड टमाटोज ड्राई हो जाएगा। और इसी ड्राइड ओनियन एंड टमाटोज को ये बच्चे पैक करके लेके जाने वाले हैं। तो किस हिसाब से ओनियन एंड टमाटोज ड्राई होते हैं? 1 kg ऑफ ओनियन और tomatoes becomes 100 grams when the water inside dries up. सबसे पहले हम इस टेबल को पढ़ते हैं। The list of food each person will need for one day.
That means एक इंसान को एक दिन के लिए कितना सामान चाहिए वो इस लिस्ट में है। तो यहाँ पे डिफरेंट सामान लिखा है, जैसे राइस 100 ग्राम एक दिन की इनकी रिक्वायरमेंट है वन डे, आटा 100 grams, pulses one third of the weight of rice and flour. तो राइस और फ्लोर का मिला के जैसे 100 प्लस 100 कितना होता है, 200 ग्राम। तो 200 ग्राम का वन थर्ड वेट जितना भी होगा उतना सामान ये बच्चे अपने बैग में एक दिन के लिए पैक करेंगे। उसके बाद oil 50 gram, sugar 50 gram, milk powder, tea, दलिया, salt, dry onion and dry tomatoes. इतना सामान इन बच्चों को एक दिन के लिए चाहिए। तो सिक्स डेज के लिए कितना चाहिए होगा वो हम सिक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो अब पढ़ते हैं हमारे क्वेश्चंस क्या हैं। सबसे पहले question A, for six days each person will need how much. सबसे पहले राइस एंड फ्लोर, राइस चाहिए 100 ग्राम, फ्लोर चाहिए 100 ग्राम, टोटल कितना हुआ 200 ग्राम। अगर एक दिन में 200 ग्राम चाहिए तो सिक्स डेज में कितना चाहिए होगा? यूनिटरी मेथड के हिसाब से हम सिक्स मल्टीप्लाई बाई 200 करेंगे। So let us write in the statement form here. Rice required per person, per person मतलब एक इंसान के लिए एक दिन के लिए 100 ग्राम्स चाहिए होता है। And a flour required per person for one day is 100 gram again. So the total rice and flour required for one person for one day is 200 gram. So total rice and flour required for one person for 6 days will be 200 multiply by 6 and that comes out to be 1200 gram. So for 6 days each person will take 1200 gram of total rice and flour. उसके बाद है पल्सेस, और एक एक बच्चा दाल कितना पैक करेगा एक दिन के लिए, one third the weight of rice and flour. और राइस एंड फ्लोर का टोटल वेट हमने कितना निकाला सिक्स डेज के लिए, वो है 1200 ग्राम। अब इसी 1200 ग्राम का हमें वन थर्ड निकाल लेना है। So let us write the statement here. Rice and flour required for one person for six days is 1200 gram and pulses required is one third of the weight of rice and flour, that is 1200 gram. अब इस ऑफ का क्या मतलब है? ऑफ का मतलब होता है one by three multiply by 1200. Now we will divide the numerator by the denominator. Answer here is 400. So 400 ग्राम दाल एक एक बच्चा 6 दिन के लिए पैक करेगा। तो वही आंसर हम यहाँ लिखेंगे, for 6 days each person will need 400 gram of dal. उसके बाद है ड्राइड ओनियंस कितना पैक करेंगे बच्चे, तो हमारे लिस्ट पे वापस चलते हैं। ड्राइड ओनियन यहाँ नीचे लिखा है, एक बच्चा एक दिन के लिए 10 ग्राम्स यूज करता है, तो 6 डेज के लिए कितना होगा, 6 मल्टीप्लाई बाय 10, 60 ग्राम। ये तो हम मेंटली कर रहे हैं, चलिए स्टेटमेंट में भी लिख लेते हैं। Dried onion required for one person for 6 days will be 10 gram multiply by 6, which comes out to be 60 grams answer. Now let us see question number B. How much of fresh tomatoes should be dried for 6 days for 10 people? तो हमारे लिस्ट में जो ड्राइड टोमेटोज की गिवन क्वांटिटी है वो 10 ग्राम है, लेकिन हमारे प्रश्न में, हमारे क्वेश्चन में ड्राइड टोमेटो के बारे में नहीं, फ्रेश टमाटर के बारे में पूछा जा रहा है। तो क्वेश्चन में पूछ रहे हैं 10 लोग 6 डेज के लिए जितना ड्राइड टोमेटो पैक करेंगे अपने बैग में, उतने ड्राई टोमेटो को पाने के लिए हम कितना फ्रेश टमाटर को सुखाएंगे। तो फ्रेश टमाटर हम कितना सुखाएंगे वो हमें कैसे पता चलेगा? पहले तो हमें ये निकालना है कि हमें ड्राइड टोमेटो कितने चाहिए। 10 लोग 6 दिन के लिए कितना ड्राई टोमेटो अपने बैग में पैक करने वाले हैं, और फिर उस ड्राई टोमेटो को हम कितने फ्रेश टमाटर को सुखा के बनाएंगे वो हम निकाल सकते हैं। So for that the first statement that we will write is for one person dry tomatoes needed for one day is 10 gram. तो टोटल 6 दिन के लिए, 6 डेज के लिए इस एक इंसान को कितना पैक करना पड़ेगा? 10 ग्राम मल्टीप्लाई बाय 6। तो टोटल कितना ड्राई टोमेटो यूज हुआ? 60 ग्राम ड्राई टोमेटो यूज हुआ। ट्रैकिंग के लिए कितने लोग जा रहे हैं? टोटल जा रहे हैं 10 पीपल। एक इंसान 60 ग्राम ड्राई टोमेटो यूज करेगा। 10 पीपल कितना ड्राई टोमेटो यूज करेगा? 60 multiply by 10 dry tomatoes pack करेंगे। एंड 60 मल्टीप्लाई बाई 10 कितना होता है? 600 ग्राम। तो 600 ग्राम ड्राई टोमेटोज हमारी रिक्वायरमेंट है। 10 लोगों की रिक्वायरमेंट है टोटल 6 डेज के लिए। अब हम देखेंगे कि यही 600 ग्राम हमें कितने फ्रेश टोमेटोज को सुखा के मिलेगा। We get 100 gram dry tomatoes from 1 KG fresh tomato. अब यहाँ पे ग्राम है, यहाँ पे किलोग्राम है, यूनिट सेम कर लेते हैं। 1 केजी कितना ग्राम होता है? 1000 ग्राम होता है। 100 ग्राम हमें 1000 ग्राम फ्रेश टोमेटो से मिलता है, तो फिर 600 ग्राम ड्राई टोमेटो हमें कितने टोमेटो से, कितने फ्रेश टोमेटोज को सुखा के मिलेगा। इस चीज को करने के दो मेथड हैं। एक तो मेथड ये है कि यहाँ पे ये है एलएचएस और यहाँ पे ये है आरएचएस।
लेफ्ट हैंड साइड में 100 में हम क्या मल्टीप्लाई करें कि हमें 600 आए। Naturally you will say multiply by 6, 100 multiply by 6, 600 होता है। तो हमें राइट साइड भी तो मल्टीप्लाई बाय 6 करना पड़ेगा, तभी तो left hand side will be equal to right hand side. तो 1000 में अगर हम 6 मल्टीप्लाई करेंगे हमारे पास क्या आंसर आता है? हमारे पास 6000 ग्राम आंसर आता है। और 6000 ग्राम कितना किलोग्राम होता है? 6 किलोग्राम होता है। इस तरीके से हम डायरेक्ट आंसर निकाल सकते हैं। ये दूसरा मेथड ये है कि हम स्टेटमेंट लिख के यूनिटरी मेथड के हिसाब से अपना आंसर निकालें। तो स्टेटमेंट के हिसाब से हम पहले 1 ग्राम ड्राई टोमेटोज कितने फ्रेश टोमेटोज से पाएंगे वो हमें निकाल लेना है, क्योंकि जब हम 1 यूनिट का वैल्यू निकालेंगे तभी तो हम 600 ग्राम ड्राई टोमेटोज का वैल्यू निकाल पाएंगे। जब हमें क्वांटिटी कम हो जाएगी तो हमारा आंसर भी तो छोटा फिगर आएगा, हमारा आंसर भी छोटा हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो छोटे वाले आंसर के लिए हम क्या करते हैं, हम डिवीजन करते हैं। So we will divide this 1000 by this 100 gram. तो अब स्टेटमेंट को पढ़िए, we get 1 gram dried tomatoes from 1000 divided by 100 gram. इस डिवीजन को भी करने का दो तरीका है। एक तो हम न्यूमरेटर का जीरो डिनोमिनेटर का जीरो कैंसिल करते हैं, न्यूमरेटर का जीरो डिनोमिनेटर का जीरो कैंसिल करते हैं जब तक कि डिनोमिनेटर में 1 ना आ जाए। तो यहाँ पे 1 आ गया, बाकी न्यूमरेटर में क्या नंबर बचा, 10। तो हिसाब से 10 ग्राम हमारा आंसर बन जाता है। दूसरा मेथड ये है कि हम रफ कॉलम में 1000 को 100 से डिवाइड ही कर लेते हैं, तो भी हमारे पास सेम आंसर आया, ये 10 ग्राम। तो अब हम बड़े आराम से बता सकते हैं कि 600 ग्राम ड्राई टोमेटोज पाने के लिए हम कितना फ्रेश टमाटो यूज करेंगे। 600 मल्टीप्लाई बाय दिस 10, और हमारे पास क्या आंसर आएगा, 600 मल्टीप्लाई बाय 10 इज 6000 ग्राम। तो हम हमारा फाइनल आंसर स्टेटमेंट क्या लिखेंगे, to get 600 gram dry tomatoes we need to dry up 6000 gram, that is 6 kg of fresh tomatoes. आगे हम चलते हैं और देखते हैं हमारा question number C. What is the total weight of food for 6 days in each person's bag. तो सभी बच्चे अपने बैग में जो 6 डेज का सामान लेके जा रहे हैं उसका टोटल वेट कितना है हमें वो फाइंड आउट करना है। तो जैसे कि हमने यहाँ पे टेबल ऑलरेडी बना लिया है, हम हर एक फूड आइटम को, ये तो 1 डे के हिसाब से दिया हुआ है, तो 6 डे के हिसाब से कितना फूड आइटम बनता है हर चीज़ का, तो वो हम कैलकुलेट करेंगे, यहाँ लिस्ट में लिखेंगे और फिर नीचे टोटल कर लेंगे। सबसे पहले है राइस एंड फ्लोर। तो ए नंबर वाले क्वेश्चन में हमने ऑलरेडी 6 डेज के लिए कितना राइस एंड फ्लोर निकाला था हमने, वो हम यहाँ पे लिख लेते हैं 1200 ग्राम। उसके बाद पल्सेस हमने 400 ग्राम निकाला था।
उसके बाद ड्राइड ओनियन हमने निकाला था फॉर 6 डेज 60 ग्राम, तो यहाँ पे ड्राइड ओनियन के जगह पे 60 ग्राम्स हम लिख देते हैं। Next is oil. One day में 50 ग्राम ऑयल अगर पैक करते हैं ये बच्चे तो 6 डेज में कितना करेंगे, 50 मल्टीप्लाई बाई 6, और वो कितना आता है, 300 ग्राम आता है। तो वही हम ऑयल के सामने यहाँ पे 300 ग्राम लिख लेते हैं। देन शुगर, एक दिन में अगेन 50 ग्राम पैक करते हैं तो 6 डेज में कितना करेंगे, 50 मल्टीप्लाई बाई 6, वही 300 ग्राम इसमें भी आएगा, तो वो भी हम शुगर के सामने लिख लेते हैं। Then milk powder, one day में 40 ग्राम पैक होता है चाय, पॉरेज और हॉट ड्रिंक बनाने के लिए, तो 6 डेज में कितना पैक होगा, 40 मल्टीप्लाई बाई 6 जितना पैक होगा, that comes out to be 240 gram. तो वो हम मिल्क पाउडर के सामने 240 ग्राम लिख लेंगे। टी कितना पैक करेंगे, around 10 gram for one day, 6 days में कितना होगा, 10 मल्टीप्लाई बाई 6, तो हम मेंटली कर सकते हैं 60 ग्राम आएगा। दलिया 40 ग्राम पैक होता है एक दिन के लिए, तो 6 डेज के लिए कितना होगा, 40 मल्टीप्लाई बाई 6, ये हमने अभी अभी किया, 240 ग्राम आता है। देन सॉल्ट एक दिन के लिए 5 ग्राम पैक होता है, 6 डेज के लिए 5 मल्टीप्लाई बाई 6, 5 6 होता है 30 ग्राम। ड्राइड ओनियन तो हमने पहले ही निकाल लिया था, फिर बाकी क्या बचता है, ड्राइड टोमेटो। 1 डे के लिए 10 ग्राम पैक होता है, 6 डेज के लिए 10 मल्टीप्लाई बाई 6, 10 6 60 ग्राम पैक होता है। अब हमें इन सभी चीजों को कर लेना है total, and the total comes out to be 2890 gram. अच्छा, अगर हमें इस चीज को ग्राम के जगह किलोग्राम में दिखाना है तो हम क्या करेंगे, हम थाउजेंड्स प्लेस और बाकी के नंबर्स को स्प्लिट करेंगे। तो स्प्लिट करने पे क्या आएगा, ये आएगा 2000 प्लस 890। 2000 ग्राम कितना होता है, 2 केजी होता है। 2 केजी के अलावा 890 ग्राम और टोटल फूड का वेट बनता है। तो हम इस तरीके से भी आंसर लिख सकते हैं और इस तरीके से भी आंसर लिख सकते हैं, डिपेंडिंग ऑन कि आपको फिल इन द ब्लैंक्स में क्वेश्चन में कौन से यूनिट में आंसर पूछा है। उसके बाद हम पढ़ेंगे how heavy am I. Do you remember the story of how Vedika's daughter found the weight of an elephant in your fourth standard? तो फिफ्थ स्टैंडर्ड में आपको एलिफेंट का वेट दे दिया गया है। I weight only 5000 KG. Can you guess the weight of the heaviest animal on this earth? It is the blue whale. It is not the elephant. Blue whale का वेट कितना है? Its weight is around 35 times more than me. तो एलिफेंट का वेट जितना भी है, ब्लू व्हेल का वेट उससे 35 टाइम्स, टाइम्स का मतलब मल्टीप्लाई, 35 मल्टीप्लाई बाई एलिफेंट का वेट जो होता है वो होता है ब्लू व्हेल का weight. So how many thousand kilogram does it weigh? So we will see the statement here.
Weight of an elephant is 5000 kilogram and weight of the blue whale is 5000 multiply by 35. हमारे पास आंसर आएगा 1,75,000. So this is the number you can write in Indian place value system. लेकिन क्वेश्चन में यहाँ पे पूछ रहे हैं how many thousand kilogram does it weigh, मतलब इंटरनेशनल प्लेस वैल्यू सिस्टम में पूछा जा रहा है। और इंटरनेशनल प्लेस वैल्यू सिस्टम कैसे रीड करते हैं? Ones, tens, hundreds, thousand, ten thousand, hundred thousand, उसके बाद आगे के नंबर। तो हम लिखेंगे कैसे? 175,000 किलोग्राम, क्योंकि आगे का नंबर तो जीरो जीरो है जिसे हम नहीं लिखते। 175,000 kilogram the blue whale weighs. Let us see the next question here. Next question is, guess how many children of your weight will be equal to the weight of an elephant of 5000 kilogram. तो मान लीजिए आपके जैसे बच्चे 10-11 इयर्स के बच्चे अगर 30 किलोग्राम के हैं एक एक बच्चा, तो क्वेश्चन में पूछ रहे हैं कितने बच्चों को हम टोटल एक साथ खड़ा कर देंगे कि वो इक्वल हो जाएगा 5000 किलोग्राम के। हम एक बड़ी सी जगह पे 30 किलोग्राम का एक बच्चा, फिर 30 किलोग्राम का एक और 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 बच्चा, ऐसे ऐसे करके बहुत सारे बच्चों को खड़ा करते जाएंगे जब तक कि टोटल भार, टोटल वेट 5000 किलोग्राम नहीं हो जाता। So what we are doing here, हम यहाँ पे 5000 को डिवाइड कर रहे हैं 30 30 30 30 ईच में, है ना। तो स्टेटमेंट में हम क्या करेंगे, we will divide 5000 by 30. Weight of a child of my age is near about 30 kilogram. अब ये 25 भी हो सकता है, 29, 27, अलग-अलग वेट भी हो सकते हैं। Weight of an elephant is 5000 kilogram. So total number of children weighing 5000 kilogram will be 5000 divided by 30. और जब हम ये डिवीजन करेंगे, क्योंकि मैंने 30 लिया है, 30 से डिवाइड करने पे मेरे पास 2 रिमाइंडर आ गया। मतलब कि जब हम 5000 किलोग्राम को डिवाइड करने जाऊंगी तो 2 केजी रिमाइंडर आ जाएगा। 30 के जगह पे तो एक बच्चा 27 केजी या फिर एक बच्चा 29 केजी या फिर एक बच्चा 28 केजी, इतने का भी हो सकता है। तो इसीलिए अप्रॉक्स हम क्या लिख सकते हैं, 167 बच्चों का भार 5000 किलोग्राम के आसपास बन सकता है। या फिर हम अगर क्वेश्चन में 20 रिमाइंडर को बचा हुआ रखेंगे तो फिर हम इसके जगह पे 166 चिल्ड्रन ही मान के चल सकते हैं, क्योंकि हमारे क्वेश्चन में चिल्ड्रन का वेट तो दिया नहीं है, इसीलिए इतना सा अप्रोक्सीमेशन चलता है। Let us see the next question. At birth a baby elephant weighs around 90 kilogram.
जब एक बेबी एलिफेंट बॉर्न होता है तो उसका जो वेट होता है वो 90 किलोग्राम होता है। How much did you weigh when you were born? जब आप बॉर्न हुए थे तब आप कितने वेट के थे? तो यूजुअली छोटे-छोटे बच्चे जब बॉर्न होते हैं 2.5 किलोग्राम से लेकर 3 किलोग्राम के बीच तक के होते हैं। कितना भी वेट हो सकता है इनके बीच में। अब पूछ रहे हैं question, find out how many times is a baby elephant heavier than you were at birth. तो पूछ ये रहे हैं जब बेबी एलिफेंट बॉर्न हुआ था वो 90 किलोग्राम का था। मान लीजिए जब आप बॉर्न हुए थे तब आप 3 किलोग्राम के थे। क्वेश्चन में पूछ रहे हैं कि 90 किलोग्राम कितना हेवियर है उस 3 किलोग्राम से। 90 is what times of 3 kilogram, यानी कि अगर हम 90 को डिवाइड कर देंगे 3 से तो भी हमें आंसर मिल जाएगा। So let us write the statement here. Weight of baby elephant at birth 90 kilogram, my weight at birth 3 kilogram. So 90 kilogram is how many times heavier than 3 kilogram? We will divide 90 by 3 और ये डिवीजन करने के बाद हमारे पास आंसर आया 30. So 90 kilogram is 30 times heavier than 3 kilogram and this is your answer. Let us see the next question. If a grown-up elephant eats 136 kilogram of food in a day, मतलब in one day, then it will eat around dash kilogram in a month. अगर एक दिन में एक grown-up elephant 136 kilogram food खाता है, एक महीने में कितना खाएगा? एक महीने में, क्योंकि ये जनवरी फरवरी स्पेसिफाई नहीं किया है, तो हम स्टैंडर्ड कितना लेते हैं? हम स्टैंडर्ड 30 डेज का लेके चलते हैं। Food eaten by a grown up elephant in one day is 136 kilogram. So food eaten by a grown up elephant in 30 days will be 30 multiplied by 136, that is 4080 kilogram, and this is the answer. उसी का एक्सटेंशन का एक क्वेश्चन है, guess about how much it will eat in a year. एक साल में कितना खाएगा? एक साल में कितना डेज होता है? 365। तो अगर एक दिन में 136 होता है, 365 डेज में वो कितना खाएगा? तो हम क्या करते हैं, 136 मल्टीप्लाई बाई 365। तो क्योंकि यह क्वेश्चन गेस वर्क करने को बोला है, सॉल्व करने को नहीं बोला, तो हम मल्टीप्लिकेशन नहीं दिखाएंगे, डायरेक्ट आंसर लिख लेंगे। In a year the grown up elephant will eat about 50,000 kilogram of food. Let us see the next topic.
Shahid saves the bank. Shahid works in a bank. He sits at the cash counter. Whenever there are too many coins, he does not count them. He just weighs them. तो शाहिद क्या करता है, बैंक में बहुत सारे कॉइन्स जमा होते हैं, तो इन्हें वो एक एक करते काउंट करते नहीं बैठता, वो उन्हें वे कर लेता है, उनका भार निकाल लेता है। कैसे? वो बोलता है weighing is so much easier. The weight of a 5 rupee coin is 9 gram. एक 5 रुपए के कॉइन को उसने एक दिन वे करके देखा था, वो 9 ग्राम जितना वेट दिखा रहा था। तो वो क्या करता है, पूरा बैग भर के 5 रुपी के कॉइन को भर लेता है, जमा कर लेता है, फिर उतने पूरे बैग का वेट निकाल लेता है। तो उसे पता चल जाता है कितने 5 रुपी के कॉइन मौजूद है उस बैग के अंदर। वैसे एक अंकल आए अपने बैग के अंदर 5 रुपी के कॉइन को भर के, and he says my bag of 5 rupee coin weighs 9 kilogram. So how many coins does it have? कि मेरे बैग का जो वेट है वो 9 किलोग्राम दिखा रहा है, तो मेरे बैग के अंदर कितने 5 रुपी कॉइन हैं, हम कैसे निकालेंगे? तो क्वेश्चन में कहने का मतलब ये है कि 5 रुपए के कॉइन को जब शाहिद ने भार मापा था तो उसका वेट 9 ग्राम आ रहा था। अब अंकल जो बैग लेकर आए उसका जो वेट है वो 9 किलोग्राम आया। मीन्स इस 9 किलोग्राम के अंदर कितने सारे 5 रुपए के कॉइन हो सकते हैं। एक 5 रुपए का कॉइन होगा, एक 5 रुपए का कॉइन होगा, एक और 5 रुपए का कॉइन होगा, एक और 5 रुपए का कॉइन होगा, एक और 5 रुपए का कॉइन होगा। मीन्स 9 किलोग्राम को हम बांट रहे हैं 5 रुपए के कॉइन में, अलग अलग 5 रुपए के कॉइन में। अब समझ रहे हो? तो क्योंकि ये ग्राम में है ये वाला कॉइन का वेट, तो हमें इन सभी कॉइन्स का वेट भी सबसे पहले ग्राम में कन्वर्ट करना है। ये किलोग्राम में है और 9 किलोग्राम कितना ग्राम होता है, multiply by 1000, that is 9000 gram. तो वही चीज यहाँ पे भी लिखा हुआ है, 1 kilogram is equal to 1000 gram, so 9 kilogram is equal to 9000 gram. ये पहली बात। दूसरी बात, if 1 coin weighs around 9 gram, then the bag weighing 9000 gram has 9000 divided by 9 and that is equal to 1000 coins. तो अब इसी के ऊपर हमारे कुछ अगले क्वेश्चन हैं। How many coins are there in a sack of 5 rupee coins if the weight is, सबसे पहले 18 केजी, अगर किसी बैग का वेट 18 केजी है तो उस बैग के अंदर कितने 5 रुपी के कॉइन्स हैं। तो हम हमारे एग्जाम्पल की तरह पहले इस 18 किलोग्राम को ग्राम में कन्वर्ट करेंगे और फिर उतने ग्राम को हम 9 ग्राम से डिवाइड कर देंगे। 1 kilogram is equal to 1000 gram. So that is why 18 kilogram is equal to 18,000 grams. So the number of 5 rupee coins in 18,000 gram will be equal to 18,000 divided by 9.
और इस डिवीजन को करने के बाद हमारे पास आंसर आया 2000 कॉइन्स। अब दूसरा वाला है 54 किलोग्राम। वही सेम मेथड से हम लिखेंगे। 1 kilogram is equal to 1000 grams, so 54 kilogram is equal to 54,000 grams. अब 54,000 ग्राम्स में कितने 5 रुपी के कॉइन है, तो इसीलिए हम 54,000 बैग के वेट को डिवाइड कर रहे हैं एक 5 रुपी कॉइन के वेट से, that is divided by 9। और इस डिवीजन को करने के बाद हमारे पास आंसर आया 6000 कॉइन्स। उसी तरीके से हम सी वाला निकालेंगे। अगर बैग का वेट 4500 ग्राम है, यहाँ पे ग्राम पहले से ही है तो हमें कन्वर्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं है, हम डायरेक्टली इसको डिवाइड कर सकते हैं 9 ग्राम से। और इस डिवीजन को करने के बाद हमारे पास आंसर आया 500 कॉइन्स। चलते हैं next question, question D, 2 KG and 250 grams इस बैग का वेट है। तो ये वाला 250 तो ग्राम में है ही। अब हमें 2 केजी को सबसे पहले ग्राम में कन्वर्ट कर लेंगे और फिर उस टोटल वेट को 9 ग्राम से डिवाइड कर देंगे। So 2 KG means multiply by 1000 that is 2000 gram, और 250 तो ग्राम में दिया हुआ है ही, तो टोटल ग्राम में वेट कितना आया, 2250 ग्राम आया। ये है हमारे बैग का वेट। अब हमें इसी वेट को 9 ग्राम से डिवाइड कर लेना है। चलते हैं लास्ट फिल इन द ब्लैंक्स की तरफ। बैग का वेट है 1 केजी एंड 125 ग्राम्स। वहीं यहाँ पे सेम ग्राम्स तो ये वाला पहले से है ही, इस किलोग्राम को भी हम पहले ग्राम में कन्वर्ट कर लेते हैं। टोटल वेट है 1125 ग्राम्स। तो फिर इस बैग में कितना 5 रुपी का कॉइन है, 1125 ग्राम्स डिवाइडेड बाय 9। और इस डिवीजन को करने के बाद हमारे पास आंसर आया 125 कॉइन्स। तो फिर बैग नंबर ई में 125 पाँच रुपए के कॉइन्स मौजूद है। Now let us read the next question. पाँच रुपए की कॉइन की तरह 2 रुपी के कॉइन का भी कुछ वेट होता है। उसी के ऊपर नेक्स्ट क्वेश्चन है, a 2 rupee coin weighs 6 gram. एक 2 रुपी कॉइन का जो भार है वो 6 ग्राम है। What is the weight of a sack with 2200 coins? अगर एक 2 रुपी कॉइन का भार 6 ग्राम है तो फिर 2200 कॉइन्स का भार कितना होगा? 2200 मल्टीप्लाई बाई 6। और इस मल्टीप्लिकेशन को करने के बाद हमारे पास आंसर क्या आया, 13,200 ग्राम्स। अब हमें इस आंसर को किलोग्राम और ग्राम में शो करना है, तो उसके लिए हम थाउजेंड्स प्लेस और हंड्रेड्स प्लेस करके स्प्लिट करेंगे। 13,000 plus 200। 13,000 ग्राम को अगर हम किलोग्राम में कन्वर्ट करते हैं 13 किलोग्राम आता है और ये वाला तो हम ग्राम में ही रहने देंगे 200 grams. So what is our answer? Our answer is 13 kilogram and 200 grams. तो वही हमें यहाँ लिख लेना है 13 kilogram and 200 grams. Similarly we will do the B one. अगर किसी बैग में 3000 कॉइन्स है तो उसका भार कितना होगा, सिर्फ केजी में ही दिखाना है। So we will write the statement, weight of 1 2 rupee coin is 6 gram. So weight of 3000 coins will be 3000 multiply by 6. और इस मल्टीप्लिकेशन के बाद हमें आंसर मिलता है 18,000 ग्राम। अब इस ग्राम को हमें किलोग्राम में कन्वर्ट करना है। If 1000 gram is 1 kilogram, then 18,000 gram will be 18 kilogram. So B वाले क्वेश्चन का आंसर में हम लिखेंगे 18 किलोग्राम इस सैक का वेट है। Now we will see the next question. The last problem of your chapter. If 100 1 rupee coins weight is 485 gram, then how much will 10,000 coins weigh? अगर 100 1 rupee coin का वेट 485 ग्राम है तो फिर 10,000 कॉइन्स का वेट कितना होगा? तो इस क्वेश्चन को भी सॉल्व करने के दो मेथड्स हैं। सबसे पहले मेथड में हम एल एच एस को बैलेंस करेंगे आर एच एस के साथ। यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में हमने 100 से 10,000 किया। 100 में हम ऐसा क्या मल्टीप्लाई करें कि हमारे पास 10,000 आए। यहाँ पे ज़ीरो कितने बढ़ गए, यहाँ पे दो ज़ीरो था, यहाँ पे दो ज़ीरो के अलावा दो ज़ीरो और बढ़ गया। Means we are multiplying the left hand side with 100, दो ज़ीरो लगा के। तो अगर लेफ्ट हैंड साइड हम 100 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, राइट हैंड साइड भी बैलेंस तभी होगा जब हम 100 से मल्टीप्लाई करेंगे। और 485 को अगर हम 100 से मल्टीप्लाई करेंगे, हमारे पास आंसर क्या आएगा, 485 और साइड में दो ज़ीरो और कॉमा लगाएंगे तो आंसर आएगा 48,500। अब इसी आंसर को हम यूनिटरी मेथड से निकालेंगे। तो हमारा पहला स्टेटमेंट है weight of 100 1 rupee coin is 485 gram, जो हमें हमारे क्वेश्चन में दिया हुआ है। यूनिटरी मेथड का रूल ये है कि हमें सबसे पहले 1 यूनिट की वैल्यू निकाल लेनी होती है। 1 यूनिट का वैल्यू निकालेंगे, उसके बाद हम 10,000 यूनिट का वैल्यू निकाल सकते हैं। कॉइन्स कम हो गया यहाँ पे, तो आंसर कम पाने के लिए हम क्या करेंगे, हम डिवाइड करते हैं। क्या डिवाइड करना है, इसी 485 ग्राम को डिवाइड कर लेना है 100 से, और उसके बाद इस डिवीजन को 485 डिवाइडेड बाय 100 को या तो हम रफ कॉलम में डिवाइड कर सकते हैं या फिर शॉर्टकट डायरेक्ट मेथड से हम डेसिमल्स लगा के भी निकाल सकते हैं। वो कैसे? अगर डिनोमिनेटर में दो ज़ीरो है तो एक ज़ीरो कट करके डेसिमल आता है राइट साइड से एक प्लेस के बाद। अगर दो ज़ीरो है, दूसरा ज़ीरो कट करके डेसिमल दो प्लेस के बाद यहाँ पे आता है। तो आंसर क्या आया? 4.85 ग्राम, क्योंकि हम ग्राम में से कैलकुलेशन करना शुरू कर रहे थे। Now we will write the statement, weight of one one rupee coin is 4.85 gram. So the weight of 10,000 1 rupee coins is 10,000 multiply by 4.85 gram. और इस मल्टीप्लिकेशन को करने के बाद हमारे पास क्या आंसर आता है? वैसे तो कोई भी नंबर जब हम ज़ीरो ज़ीरो में से किसी भी नंबर को मल्टीप्लाई करते हैं उतने ज़ीरो हम लिख लेते हैं, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, क्योंकि यहाँ पे डेसिमल है, दो प्लेस के पहले डेसिमल है, इसीलिए हम यहाँ पे भी राइट साइड से दो प्लेस के बाद यहाँ पे जाके डेसिमल लगाएंगे और हमारे पास क्या आंसर आएगा? 48500। तो हमने लिखा 48500, जो क्या नंबर है? 48,500 ग्राम होता है। And this is our final answer, 48 kilogram हम यहाँ लिखेंगे 4848 और ये 500 ग्राम हम यहाँ लिखेंगे 500। उसके बाद है with your closed eyes can you tell which is heavier, 100 rupee note और 50 रुपी नोट। हमें पकड़ के तो दोनों सेम ही लगेगा, लेकिन शाहिद जो है who can not see, blind people की एक स्पेशल सेंस ऑफ टच भी काम करती है। He can sense it better than us. Find out and discuss how do people who can not see make out different notes and coins. So people who cannot see make out different notes and coins by remembering their shape and their sizes. हर एक नोट का साइज अलग होता है और कॉइन्स को तो हम कुछ कुछ कॉइन्स को टच करके ही पता लगा सकते हैं। जैसे 5 रुपी का कॉइन थोड़ा ज़्यादा मोटा होता है compare to 1 rupee coin और 2 rupee coin. And then what should we look for to check if a 100 rupee note is real और फेक? 100 रुपी का नोट असली है या नकली, ये हम कैसे पता लगा सकते हैं? तो इसका आंसर भी नीचे ही लिखा है, अ फेक नोट में differ in size, quality of paper, printing style, Bharat और आरबीआई कैसे लिखा रहा है, शाइनिंग सिक्योरिटी स्ट्रिप जो होता है यहाँ पे शाइनिंग सिल्वर कलर का, उसको भी हम देख सकते हैं। उसके बाद वाइट एरिया में गांधी जी का जो इमेज होता है, यहाँ पे भी हमें गांधी जी का एक ट्रांसपेरेंट इमेज नजर आता है। तो ये सब चीज़ें अगर मौजूद है एक नोट में तो वो नोट रियल है। So that was the last question of your text book and ending of the last chapter of your class 5 maths. We will meet very soon with our 6th standard syllabus. So till then, thank you very much and God bless you all.
Thanks for watching and do like, share, subscribe our channel Mint Talk India for more upcoming videos.